आखको हमारे सेशन है रेलवी आंटी पीसी परिष्छा से कुछ सबन्धित जनकारी परिष्छा कब होगा इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताया गया है इस चैनल पर आपको बताया गया है ठीक है यहाँ पे देखे जागरन वीरो हैThank you जागरन बीरो नई दिर, यहाँ पर देखे आपको यह 16 तारिक को पोस्ट किया गया है, ठीक है 16 जून को यहाँ पर देखे आपको 16 जून 2020 को 8 बसकर 5 मिनट पर यह पोस्ट किया गया है, इसमें आपको सारे डाउट्स आपको बताया कि यहाँ रेलवे एंटी पिसी एक जाम् अब इस पूरे मतलब कमेंट को पढ़कर कब समझ सकते हैं, दाले लगा सकते हैं कि जाम्स एंटी पिसी का जो हने वाला रेलवे का वो जल्द ही अब सुरू हने वाली है, ठीक है तो अब यहाँ पर प्रोसेस आपका कुछ प्रोसेस बाकी है, कुछ धिकतर जो प्रोसेस था वो पूरा हो चुका है, कुछ बाकी है, तो चली इसमें क्या-क्या बताया गया, यहाँ पर आपको हम धिरे-दिरे आपको पढ़करके बताएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखे, जब स्टार्टिम हम आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर एक Main Topic दिया गया है इंडियन रेल्वे जब, रेल्वे में भरती परकिरिया शुरू, डेर्ष करोड से अधीक अभ्यार्चियों की परिच्छा क्राना बड़ी चुनोती, अब यहां पर देखें यहां पर साफ साफ लिखा गया है, यह उला पॉइंट पढ़िए, यहां पर लिखा गया कि बीरो नई दिली, ठीक है, तो जब आगी हम इसमें बढ़ेंगे, तो क्या लिखा कि यहां देखें, कोरोना वाइरस की महां हमारी के चलते हैं, रेल्वे की कई अस्तरों पर थम गई भरती परकिर्या जल्द ही चालू हो जाएगी, परिच्छा कराने के लिए केंडरों को च चेरमेन विनोत कमार यादों ने स्परस्ट किया कि, कोविड-19 में हमारी की स्थिती में सुधार आने के साथ ही हम भरती परकिर्या आगे बढ़ेंगे, ठीक है, इसके बाद क्या है, देखें यहां पर, मतलब इसी एक्जाम्स के बारे में सारा जो प्रोसेस हो बताया गया, कब एक्जाम्स स्टार्ट होगा, कितना टाइम लगया, इस विडियो में आपको सारे डाउट्स केलियर हो जाएंगे, मेरा उद्यस क्या था, मेरा उद्यस था कि आपको इस पोस्ट को आपको तक पहुचाना, तो आपको यदि यह पोस्ट पूरा आपको पढ़ना है, तो इस विडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इस पोस्ट का लिंक आपको डाल देता हूँ, आप वहां से जाकर के पूरा डिटेल्स पढ़ सकते हैं, इस पूरी पोस्ट के बारे में, इस यह पोस्ट किस बारे में है, क्या है, कि आपको पूरे सारे डाउट्स आपको, railway NTPC exam के सारे जो प्रसन है आपके मन में वो सारे डाउट सारे डाउट केलियर हो जाएंगे आपके तो आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद